दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं Cricket India और डेली क्रिकेट के एक और नए एपिसोड में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज तारीख हो चुकी है दो अगस्त दो हज़ार चौबीस और इस वीडियो में हम रोजाना की तरह बात करने वाले हैं आज दिन भर में क्रिकेट के रिगार्डिंग जितनी भी बड़ी बड़ी खबरें, BREAKING न्यूज निकल कर आ रही है, सभी अपडेट्स को वन बाय वन बिल्कुल अच्छी तरह से डीपली हम इस वीडियो में एनालिसिस करने वाले हैं। इसीलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर सबसे पहले पाने के लिए वीडियो के नीचे से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। तो आपका समय यहां पर बिल्कुल भी बर्बाद नहीं करेंगे, चलिए फटाफट हम बात करते हैं आज दिन भर की क्रिकेट से जुड़ी सभी टॉप खबरों की। तो पहली और सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है India tour of Sri Lanka दो हज़ार चौबीस को लेकर, जहां पर करंटली भारत की टीम श्रीलंका के दौरे पर है और रिसेंटली भारत श्रीलंका ने टी ट्वेंटी सीरीज के लिए जहां पर तीन जीरो से भारतीय टीम ने रोमांचक अंदाज से सूर्य कुमार यादव की कैप्टनसी और गौतम गंभीर की हेड कोचिंग के अंडर भारतीय टीम ने क्लीन स्वीप यहां पर किया है, जिसके बाद अब सभी को बेसब्री से India versus Sri Lanka one day series का इंतजार है, जहां पर तीन मैचों की वनडे सीरीज ये दोनों ही टीमें आपस में खेलने वाली है और फाइनली आज से इस वनडे सीरीज का आगाज होने के लिए जा रहा है, जहां पर तीन मैचों की वनडे सीरीज का पहला वनडे मैच हमें आज भारतीय समय अनुसार दोपहर ढाई बजे से कोलंबो के स्टेडियम से लाइव देखने को मिलने वाला है। काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग, रोमांचक और शानदार ये मैच होने वाला है। दोनों टीमें बिल्कुल अच्छी तरीके से अपनी तैयारियां करके यहां पर उतरने वाली है। रोहित शर्मा और विराट कोहली हमें यहां पर टीम इंडिया में कमबैक करते हुए नजर आने वाले हैं। श्रेयस अय्यर भी बहुत लंबे समय के इंतजार के बाद यहां पर टीम इंडिया के मेन स्क्वाड्स को ज्वाइन करते हुए नजर आएंगे। तो भाई सीरियसली इंडिया वर्सेस श्रीलंका पहला वनडे मैच बहुत इंटरेस्टिंग, रोमांचक और ऐतिहासिक ये मैच होने वाला है। लेकिन मैं अपने सब्सक्राइबर्स का सबसे बड़ा सवाल कि भाई क्या होने वाली है पहले वनडे मैच में भारत की सबसे खतरनाक प्लेइंग इलेवन कौन होंगे? रोहित शर्मा के वो ग्यारह है शेर जो श्रीलंका को करेंगे कोलंबो के स्टेडियम में ढेर। चलिए फटाफट भारत की प्लेइंग इलेवन पर नजर डालते हैं। तो इस शानदार मैच में भारत की तरफ से ओपनिंग करने उतरेंगे एक छोर पर डेफिनेटली कप्तान साहब रोहित शर्मा के, वही दूसरी छोर पर हमें शुभमन गिल वाइस कैप्टन देखने को मिलेंगे। नंबर तीन पर हमें रन मशीन विराट कोहली देखने को मिलेंगे। नंबर चार पर श्रेयस अय्यर हमें देखने को मिलेंगे। नंबर पांच को लेकर सस्पेंस बरकरार रहेगा, के एल राहुल या फिर ऋषभ पंत, इन दोनों में से किसी एक प्लेयर को यहां पर खेलने का मौका मिलेगा। नंबर छह पर डेफिनेटली रियान पराग हमें देखने को मिलेंगे कि भाई बी सी सी आई ने ऐसा बोला कि रियान पराग को तीनों ही फॉर्मेट्स में ट्राई किया जा सकता है। नंबर सात पर हमें अक्षर पटेल यहां पर देखने को मिलेंगे। उसके बाद वही नंबर आठ पर हमें हर्षित राणा यहां पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं। नंबर नौ पर हमें मोहम्मद सिराज देखने को मिलेंगे, नंबर दस पर अर्शदीप सिंह होने वाले हैं और नंबर ग्यारह पर यहां पर आपके खलील अहमद देखने को मिल सकते हैं। तो भी कुछ ऐसी होने वाली है पहले वनडे मैच के लिए भारत की प्लेइंग इलेवन। लेकिन आपके मुताबिक क्या होनी चाहिए भारत की प्लेइंग इलेवन, क्या चेंजेस यहां पर आपको लग रहे हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर देना। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की। तो खबर निकल कर आ रही है I P L दो हज़ार पच्चीस को लेकर। जी हां, जब I P L दो हज़ार चौबीस की समाप्ति हुई थी, के के आर की टीम चैंपियन बनी थी, उसी समय पर बी सी सी आई ने एक बड़ी घोषणा की थी। बी सी सी आई ने ऐसा बोला था कि भाई I P L दो हज़ार पच्चीस से पहले हमें I P L के मेगा ऑक्शंस देखने को मिलेंगे। लेकिन मेगा ऑक्शंस को लेकर करंटली एक बहुत ही बड़ी कंट्रोवर्सी यहां पर हो गई है। जी हां, I P L दो हज़ार पच्चीस को लेकर पहली मीटिंग भी खत्म हो चुकी है और ऐसे में आज की तारीख में आप सभी I P L fans के लिए I P L दो हज़ार पच्चीस को लेकर चार पांच बड़े बड़े अपडेट्स, BREAKING NEWS यहां पर निकल कर आ रही है। चलिए वन बाय वन सभी अपडेट्स के ऊपर हम नजर डालते हैं। तो फर्स्ट अपडेट निकल कर आ रहा है ऑक्शन फॉर्मेट को लेकर। जी हां, किस फॉर्मेट में होगा I P L दो हज़ार पच्चीस का ऑक्शन, मिनी ऑक्शन होगा या फिर मेगा ऑक्शन होगा। बी सी सी आई ने बोला था कि भाई हमारा विचार तो यहाँ पर मेगा ऑक्शन कराने का है, लेकिन भाई जब मीटिंग में फ्रेंचाइजी आई, फ्रेंचाइजियों के जो रिस्पॉन्स हमें देखने को मिले वो कहीं ना कहीं मेगा ऑक्शन के फेवर में नहीं जा रहे थे। दस में से आपकी छह फ्रेंचाइजियां चाहती थी कि भाई हमें मिनी ऑक्शन यहां पर देखने को मिले, चार फ्रेंचाइजियां यहां पर मेगा ऑक्शन के फेवर में थी। आपको बताना चाहूंगा भाई डिमांड ऐसी रखी गई भाई तीन साल की बजाय हर पांच साल के बाद हमें I P L की मेगा ऑक्शन देखने को मिले। बहुत ही मेहनत से टीम के स्क्वाड को तैयार किया जाता है, जब अच्छी तरह से टीम बिल्ड होती तो भाई वहां पर स्क्वाड्स को मैनेज करने के बाद फिर से टीम्स के लिए मुश्किल हो जाता है, जिसके चलते अभी बी सी सी आई ने तो अपना कोई फाइनल डिसीजन नहीं सुनाया है। खैर जैसे कोई नेक्स्ट अपडेट यहां पर निकल कर आएगा तो अपडेट मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। उसके बाद हम बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में। तो अपडेट निकल कर आ रहा है I P L दो हज़ार पच्चीस के रिटेंशन प्रोसेस को लेकर। जी हाँ, यदि यहाँ पर मेगा ऑक्शन होते तो भाई रिटेंशन मतलब कितने प्लेयर्स को रिटेन किया जाएगा, आर टी एम कार्ड का किस तरह से इस्तेमाल किया जाएगा, लगातार बड़ी डिमांड, बड़े सवाल यहाँ पर थे, तो इसके ऊपर भी अपडेट हमें देखने को मिला है। हालांकि सबसे पहले मीटिंग के दौरान सभी फ्रेंचाइजियों की राय ली गई कि क्या तो बोल रही थी भाई हमें आप आठ तो रिटेंशन दीजिए, आठ आर टी एम कार्ड दीजिए। कुछ फ्रेंचाइजी आप बोल रहे थे भाई पाँच छह तो होने ही चाहिए, कुछ फ्रेंचाइजी आप बोल रहे थे भाई एक भी नहीं होगा तो भी चलेगा, हमें तो बिल्कुल नई टीम अपनी बनानी है। लेकिन भाई अब जो लेटेस्ट अपडेट है उसके मुताबिक तो भाई साहब ऐसा क्लेम किया जा रहा है कि भाई पांच रिटेंशन मतलब पांच पुराने प्लेयर्स ले सकते हैं, जिनमें चार आपके रिटेंशन हो सकते हैं, जिनमें आपके दो भारतीय कैप्ड प्लेयर हो सकते हैं, एक भारतीय अनकैप्ड प्लेयर हो सकता है, एक आपका फॉरेन प्लेयर हो सकता है और एक प्लेयर को आप आर टी एम कार्ड के जरिए अपने स्क्वाड में शामिल कर सकते हैं। ऐसे अपडेट्स हमें करंटली देखने को मिले हैं, लेकिन जैसे कोई नेक्स्ट अपडेट, ऑफिशियल अपडेट हमें देखने को मिलता है तो अपडेट मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। उसके बाद हम बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में। तो अपडेट निकल कर आ रहा है इम्पैक्ट प्लेयर रूल को लेकर। जी हां, इस मीटिंग का एक बहुत ही बड़ा मुद्दा इम्पैक्ट प्लेयर रूल भी रहा और इम्पैक्ट प्लेयर रूल को लेकर भी हमें मिक्स्ड रिएक्शंस यहां पर देखने को मिले, जहां पर सनराइजर्स हैदराबाद टीम के ओनर काव्या मारन यहां पर इम्पैक्ट प्लेयर रूल के मतलब टोटली यहां पर फेवर में नजर आई। वही दिल्ली कैपिटल्स टीम का ओनर ग्रुप यहां पर इम्पैक्ट प्लेयर को नहीं चाहता था, वो बोल रहे थे भाई इससे ऑलराउंडर्स की वैल्यू बिल्कुल खत्म हो गई, इस वाहियात रूल को आप हटा दीजिए। उन्होंने तो मीटिंग के बाद सोशल मीडिया पर भी मतलब उन तो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी यहाँ पर बोला कि भाई इंपैक्ट प्लेयर रूल पर्सनली उनको बहुत बुरा लगता है, जिससे ऑलराउंडर्स की वैल्यू बहुत ज्यादा डाउन हो चुकी है, टीम के संतुलन में भी इस चीज से बड़ा फर्क यहाँ पर पड़ता है। तो इंपैक्ट प्लेयर मतलब मिक्स्ड रिएक्शन से हटा भी सकते हैं, नहीं भी हटा सकते, कोई नेक्स्ट अपडेट हमें देखने को नहीं मिला है। उसके बाद हम बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में, तो अपडेट निकल कर आ रहा है पेनल्टी रूल को लेकर। जी हां, काफी सारे फ्रेंचाइजियों के डिमांड के बाद एक नए रूल का I P L दो हज़ार पच्चीस में इंप्लीमेंट में लाया जा सकता है, जिस रूल का नाम होने वाला है पेनल्टी रूल। जी हां, टिल now currently ऐसा क्लेम किया जा रहा है कि भाई यह नया नियम डेफिनेटली हमें देखने को मिलेगा और भाई रीजन तो यही है जिसके बारे में मैंने पहले आपको बताया था कि भाई कुछ फॉरेन प्लेयर्स I P L की नीलामी का हिस्सा होते हैं, नीलामी में बिक जाते हैं, टीम अपने स्क्वाड बना लेती है, लेकिन जैसे ही I P L के आगाज के नजदीक जाते हैं तो प्लेयर अचानक से I P L से अपना नाम वापस ले लेते हैं, जिससे टीम का संतुलन यहां पर खराब हो जाता है, जिसके जिससे यहाँ पर फ्रेंचाइजी थोड़ा सा इस चीज के खिलाफ थी। अब ऐसे में यहाँ पर हो सकता है भाई जो प्लेयर ऐसे यहाँ पर अचानक डिसीजंस विदाउट इंजरी लेता है तो हो सकता है I P L का एक दो साल का उसके ऊपर बैन भी लगा दिया जाए या फिर कोई अनदर टाइप की पेनल्टी हमें देखने को मिल सकती है। उसके बाद हम बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में, तो अपडेट निकल कर आ रहा है महेंद्र सिंह धोनी को लेकर। जहां कल यहां पर सी एस के टीम को लेकर बहुत सारे अपडेट्स निकल कर आए, जहां पर सी एस के ने बी सी सी आई से एक डिमांड की, डिमांड ऐसी थी कि भाई I P L दो हज़ार इक्कीस से पहले I P L में एक रूल होता था, यदि कोई खिलाड़ी पांच साल तक इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं खेलता था तो उसको अनकैप्ड प्लेयर की लिस्ट में शामिल कर दिया जाता था। और अब इस रूल को एक बार फिर से सी एस के की फ्रेंचाइजी इंप्लीमेंट में लाना चाहती थी। महेंद्र सिंह धोनी को वो एज एज मतलब अनकैप्ड प्लेयर अपने स्क्वाड में रिटेन करना चाहते थे, लेकिन भाई कुछ लोग इसके खिलाफ भी, जहां पर भाई उन्होंने ऐसा बोला कि भाई यदि यह रूल आता है तो उसके उनके इंटरनेशनल करियर पर एक धब्बे जैसा यहाँ पर सीन बन जाता है। तो भाई यहाँ पर आपको क्या लगता है इसके ऊपर आपकी क्या राय है, क्या वो पुराना रूल जिसको कैंसिल कर दिया गया है उसको दोबारा से I P L में लाना चाहिए फिर नहीं लाना चाहिए? आपको क्या लगता है? आप हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर देना। उसके बाद हम बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में, तो अपडेट निकल कर आ रहा है बी सी सी आई की नेक्स्ट मीटिंग को लेकर। कब होगी बी सी सी आई की मीटिंग, कब हमें I P L दो हज़ार पच्चीस पर नए फैसले देखने को मिलेंगे? तो अभी एक मीटिंग यहाँ पर खत्म हो चुकी है और बी सी सी आई ने तो ऐसा बोला कि अगले दस बारह दिनों के अंदर हम अपने फाइनल डिसीजंस यहाँ पर सुना देंगे कि भाई मिनी ऑक्शन होगा या फिर मेगा ऑक्शन होगा। लेकिन मीटिंग डेट के बारे में डिस्कशन करते तो ऐसा क्लेम किया जा रहा है कि भाई इकतीस अगस्त, तीस अगस्त या इकतीस अगस्त को हमें यह मीटिंग देखने को मिलने वाली है। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो खबर निकल कर आ रही है Champions Trophy दो हज़ार पच्चीस को लेकर। जी हां, होस्ट को लेकर अभी तक यहां पर लगातार बड़े सस्पेंसेस बरकरार थे, लेकिन अब उस सस्पेंसेस को खत्म करने का समय यहां पर आ गया है। पी सी बी चाहता है पूरी की पूरी सभी की सभी टीमें पाकिस्तान ट्रेवल करे। भारत ने पाकिस्तान जाने से इंकार कर दिया है। कंट्रोवर्सी यहां पर लगातार बढ़ती जा रही है और ऐसे में वही बी सी सी आई सॉरी आई सी सी एक मीटिंग होस्ट करने के लिए जा रहा है। जी हां, इसी वीक के एंड में हमें यहां पर वह मीटिंग देखने को मिलेगी, जहां पर उस मीटिंग में हमें आई सी सी चैंपियंस ट्रॉफी दो हज़ार पच्चीस के फाइनल वेन्यू के ऊपर डिस्कशंस देखने को मिलेंगे। हाईली चांस है कि भाई हाइब्रिड मॉडल के साथ चैंपियंस ट्रॉफी दो हज़ार पच्चीस देखने को मिलेगी, जहां पर सभी मैचेस तो पाकिस्तान में ही होंगे, लेकिन टीम इंडिया के मैचेस को किसी अदर न्यूट्रल कंट्री में यानी यू ए ई या फिर श्रीलंका में शिफ्ट किया जा सकता है। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो खबर यहां पर निकल कर आ रही है राहुल द्रविड़ को लेकर। जहां भारतीय टीम के साथ राहुल द्रविड़ का करार यहां पर खत्म हो चुका है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल कि भाई अब वो कहां पर खेले, मतलब किस टीम को ज्वाइन करेंगे। चार पांच टीमों से उनके पास ऑफर्स गई हैं, लेकिन भाई ऐसा क्लेम किया जा रहा है कि भाई वो Rajasthan Royals team as head coach अपना कमबैक करने वाले हैं। पहले टीम के हेड कोच रह चुके हैं, एक बार फिर से वापसी करने के लिए राहुल द्रविड़ यहां पर तैयार से नजर आ रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ दिन क्रिकेट से जुड़ी सभी टॉप खबरें, इन सभी खबरों के ऊपर आपके क्या ओपिनियन हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना अपनी राय। फिलहाल की वीडियो में इतना ही, ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए भी subscribe Cricket India. Thanks for watching.